I am Utkarsha pandey और ezzystudy में आपका फिर से स्वागत है। ये ये हमारा आज का सेकंड वीडियो है। पहला वीडियो जो पहला लेक्चर था हमारा वो इसका ओरिजिन था। ये जो हम पूरा का पूरा आज continents के बारे में पढ़ने वाले हैं, North America, South America, Europe, Africa, इन सब का जो ओरिजिन था वो पेंजिया से था। मतलब एक continents था, ये सब का सब टूट के जब बिखरे और सात अलग अलग बने, तो ये ये जो ओरिजिन के आपको समझना है तो इसके लिए आपको हमारा पहला वीडियो देखना पड़ेगा। वो जो हमारे डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक में है, उसे जाकर आप वहाँ पे देख सकते हैं। तो वहाँ से आपको सब कुछ अगर आप पढ़ के आओगे तो वहाँ से आपको सब कुछ क्रिस्टल एंड क्लियर हो जाएगा कि आप ओरिजिन कैसे है continents का, और फिर continents के बारे में हम लोग जो बढ़िया से अभी एनालाइज करने वाले हैं इसको आप बढ़िया से समझ पाओगे। तो देखिए, continents पूरे दुनिया में, पूरे वर्ल्ड के ग्लोब पे continents सात continents है, ठीक है। अब इसे हम याद कैसे करेंगे? इसे हम याद करेंगे सीक्वेंस वाइज। ऐसे याद नहीं कर लेंगे कि बस asia है, ऑस्ट्रेलिया है, यूरोप है, नॉर्थ अमेरिका, ऐसे याद नहीं करेंगे। याद ऐसे करेंगे कि वो हमेशा के लिए हम लोग के माइंड में सेट हो जाए, और वो ऐसे है कि इसे सीक्वेंस वाइज याद करेंगे, कौन सबसे बड़ा है, फिर उसके बाद कौन, फिर उसके बाद कौन, ऐसे करके याद करेंगे ना तो लंबे दिन तक, लंबे देर तक हमारे दिमाग में समझ के विजुअलाइज हो जाएगा। लेकिन मैप के माध्यम से याद करेंगे, अगर हम लोग मैप के माध्यम से याद करते हैं तो वो आँख में विजुअलाइज रहेगा कि हाँ, वो जब आप आँख बंद करोगे तो आपको याद आ जाएगा, जैसे asia था, asia के नीचे अफ्रीका था, नॉर्थ अमेरिका था, ऐसे करके याद हो जाएगा। अभी मैं आपको याद करवाऊंगा। देखिए यहाँ पर तो दुनिया का सबसे बड़ा, मतलब पूरे worldmap पे सबसे बड़ा जो continents है, तो continents है asia. continents पहले होता क्या समझ लीजिए, पूरा का पूरा ज़मीन जो पूरा का पूरा पानी से घिरा हुआ, मतलब बहुत बड़ा ज़मीन जो पानी से घिरा हुआ है उसे continents कहते हैं, ठीक है। यानी महाद्वीप कहते हैं। द्वीप होता है जो पानी से घिरा हुआ ज़मीन, द्वीप कहते हैं उसे, आइलैंड बोलते हैं। और द्वीप का बड़ा वाला महाद्वीप हो गया, बड़े बड़ा वाला ज़मीन जो पूरा का पूरा पानी से घिरा हुआ है। ये देखिए बड़ा वाला ज़मीन है, पूरा का पूरा पानी से घिरा हुआ है। देख रहे हैं ब्लू ब्लू डॉट मैंने पानी बनाया है, ये पूरा पानी से घिरा हुआ है। ये ये देखिए बड़ा वाला ज़मीन पूरा पानी से घिरा हुआ है, समझ पा रहे हैं आप। तो पूरा का पूरा पानी से घिरा हुआ ज़मीन, बड़ा ज़मीन पानी से घिरा हुआ, उसे continents कहते हैं। तो दुनिया का सबसे बड़ा ज़मीन, दुनिया का सबसे बड़ा continents कौन सा है? asia. asia ये आपको पता होगा, अगर नहीं पता हो तो याद रख लीजिएगा, asia दुनिया का नंबर वन continents है, ठीक है। asia, इसे याद कैसे रखेंगे? asia में हम खुद इंडियन आते हैं, इंडिया जो है वो asia में आता है, तो इससे आप समझ लीजिए कि हम नंबर वन पे हैं, फर्स्ट है हम लोग, आप इसे याद रख सकते हैं, ठीक है। तो दुनिया का सबसे बड़ा continents कौन सा है? asia, ठीक है, याद रहेगा। asia के बाद नंबर सेकंड पे अफ्रीका, asia के बाद अफ्रीका, देखिए one then two, one then two, India sorry Asia, Asia के बाद अफ्रीका नंबर टू पे, नंबर टू पे अफ्रीका, नंबर थ्री पे नॉर्थ अमेरिका, वन टू थ्री, नंबर टू पे, नंबर थ्री पे नॉर्थ अमेरिका, नंबर फोर पे साउथ अमेरिका। तो देखिए वन टू थ्री फोर, ऐसे याद करना आपको, एकदम आँख में, आँख में एकदम विजुअलाइज कर लेना, ठीक है, ज़्यादा इधर उधर नहीं सोचना है, बस one Asia, two Africa, three North America, four South America, fifth Antarctica, नीचे ये देखिए अंटार्कटिका फिफ्थ, यहाँ देखिए फिफ्थ, आपको मैंने नंबरिंग पहले करके दिखाया है, देखिए fifth Antarctica, sixth Europe, seventh Australia, That's it, complete. इसको दो तीन बार रिवाइज करेंगे। कैसे? पहला Asia, second Africa, third North America, fourth South America, fifth Antarctica, six Europe, seventh Australia. यहाँ देखिए ऑस्ट्रेलिया सेवेंथ दिख रहा है आपको। ऐसे याद करना है, बस ऐसे आंख बंद करके विजुअलाइज कर लेना है। Number one Asia, number two Africa, number three North America, number four South America, number five नीचे अंटार्कटिका, नंबर सिक्स ऊपर यूरोप, नंबर सेवन इधर ऑस्ट्रेलिया। ऐसे ही आप भी आंख बंद करके विजुअलाइज कर पाओगे, world map पूरे अपने आंख में देख पाओगे। asia था, asia से थोड़ा सा नीचे अफ्रीका नंबर टू पे, नंबर थ्री पे इधर बढ़ेंगे, नंबर थ्री पे नॉर्थ अमेरिका पड़ेगा, फिर उसके नीचे साउथ अमेरिका नंबर फोर पे, सबसे नीचे अंटार्कटिका पड़ जाएगा नंबर फाइव पे, नंबर सिक्स पे चढ़ेंगे राइट यूरोप पे, नंबर सेवन पे ऑस्ट्रेलिया में आ जाएंगे। ऐसे करके ये एरिया वाइज आपने बढ़िया से क्लियर कर लिया, आंख में विजुअलाइज कर लिया, आंख बंद कर भी याद कर पाओगे। One two three four five six seven, ऐसे ही है ये, समझ गए। अब आपने ये सातों को देख लिया एरिया वाइज। अब इसको थोड़ा पॉपुलेशन वाइज भी देख लेते हैं। तो पॉपुलेशन वाइज भी यही सीक्वेंस है, थोड़ा सा अप डाउन है एक दो जगह पे, लेकिन सीक्वेंस यही याद रखेंगे, ठीक है। मतलब कि asia, फिर अफ्रीका, फिर नॉर्थ अमेरिका, फिर South America, Antarctica, Europe and Australia, यही सीक्वेंस है जो एरिया वाइज सबसे बड़े बड़े हैं, ठीक है। लेकिन अब इसमें जब पॉपुलेशन वाइज देखते हैं तो देखिए क्या होता है। दुनिया का सबसे बड़ा पॉपुलेशन asia, सबसे बड़ा continents भी asia था, पॉपुलेशन भी नंबर वन पे यही है। तो ये रैंकिंग गड़बड़ाया नहीं, सेम का सेम, वन का वन वो भी था, वन इसमें भी वन रह गया ये, और रहेगा ही ऑब्वियसली वन यार। इंडिया चचा और चाइना मौसा, देखिए दोनों इसी में है। तो इंडिया चाइना जहाँ एक ही जगह दोनों का पॉपुलेशन दोनों मिला के ऑलमोस्ट आई थिंक कि साढ़े तीन करोड़ हो, साढ़े तीन सौ करोड़ हो जाते हैं। और पूरे दुनिया में लगभग लगभग साढ़े सात सौ करोड़ लोग रहते हैं। सोचिए, मतलब सात सौ, सात सौ, साढ़े सात सौ करोड़ लोग रहते हैं, जिसमें साढ़े तीन सौ करोड़ तो हमारे इंडिया चाइना मिला के हो जाता है, यानी कि मोर देन सिक्सटी परसेंट तो यही लोग रखते हैं। वो आपको मैं बढ़िया से सारे के सारे एनालाइज कराऊंगा, जब अकेले अकेले सारे continents को मैं बताऊंगा आपको। तो दुनिया का सबसे बड़ा continents जो ये हो गया हमारा asia. तो हम लोग समझ पाए बढ़िया से अभी कि asia एरिया वाइज भी था और पॉपुलेशन वाइज भी था, नंबर वन पे। नंबर टू पे अफ्रीका, एरिया वाइज भी पॉपुलेशन वाइज भी यही। चलिए ठीक है, वन वन हो गया, ये भी टू टू हो गया। वन में ये भी एरिया वाइज पॉपुलेशन वाइज था, area wise population wise Africa भी दोनों दो पे। थर्ड पे नॉर्थ अमेरिका, एरिया वाइज कौन था? नॉर्थ अमेरिका, लेकिन पॉपुलेशन वाइज यहाँ पे हो जाएगा यूरोप। अब यहाँ पर थोड़ा सा फेरबदल हो गया, समझे। वन टू थ्री, थ्री तो वो एरिया वाइज था, लेकिन थ्री अब यूरोप हो गया, समझ गए। वन टू थ्री हो गया। मतलब हम लोग को सिर्फ एक लाइन याद रखना दिमाग में कि एशियन और अफ्रीकन के बाद दुनिया में यूरोपियन सबसे ज़्यादा हैं, अमेरिकन से ज़्यादा यूरोपियन है। समझ पा रहे हैं आप? यूरोपियन सबसे ज़्यादा हैं। जब सबसे ज़्यादा यूरोपियन बोलेंगे यानी कि क्या समझ में आएगा कि पॉपुलेशन में यूरोपियन ज़्यादा हैं। तो नंबर वन पे एशियन, नंबर टू पे अफ्रीकन, नंबर थ्री पे यूरोपियंस, समझ गए। तो number one Asia, number two Africa, number three Europe. Europe population wise number three area wise कौन सा था? नॉर्थ अमेरिका था, याद रखिएगा। तो अब लेकिन सीक्वेंस वही रहेगा, थर्ड में ये घुस गया तो फोर्थ में कौन जाएगा? नॉर्थ अमेरिका, सीक्वेंस वही चल रहा है। फिफ्थ में साउथ अमेरिका, सीक्वेंस वही चल रहा है। एक बीच में घुस गया, एक पैदान ऊपर चढ़ गया तो ये लोग खिसकते खिसकते एक पैदान नीचे आ गए, बस यही हुआ, कुछ नहीं हुआ है।
One Asia, two Africa, three Europe, four North America, fifth South America, ठीक है। अब बचा सिक्स्थ और सेवेंथ। जाहिर सी बात है सेवेंथ कौन होगा, सबसे लास्ट में कौन होगा, अंटार्कटिका होगा, सबसे लास्ट में सेवेंथ होगा वो, तो सिक्स ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। अब सेवेंथ वो क्यों होगा, इस, इसके पीछे आपको क्वेश्चन दिमाग में राइज हो रहा है क्या? अंटार्कटिका में इंसान नहीं रहते हैं, वहाँ पॉपुलेशन ज़ीरो है, मतलब पाँच सौ हज़ार लोग रहते हैं, वो साइंटिस्ट लोग हैं जाकर वहाँ पे रिसर्च कर रहे हैं, तो वो आप वहाँ समझ लीजिए वहाँ ज़ीरो पॉपुलेशन है, तो फिर वो लास्ट में ही जाएगा, सेवन में जाएगा, तो सिक्स ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। तो आपको बढ़िया से समझा जाएगा पॉपुलेशन वाइज भी, एरिया वाइज आप समझ चुके थे, पॉपुलेशन वाइज एक बार फिर से देख लीजिए। दुनिया का number one Asia, China India यहीं पड़ता है, तो वैसे समझ लीजिए नंबर वन है ही है पॉपुलेशन में भी। नंबर टू पे अफ्रीका, वैसे ही सेम रहा। थ्री पे यूरोप बना है, उस बार एरिया वाइज थ्री पे ये बन रहा था, लेकिन अभी थ्री पे यूरोप बना, ठीक है। तो थ्री पे यूरोप बन गया, फोर पे नॉर्थ अमेरिका, फिफ्थ पे साउथ अमेरिका, वही सीक्वेंस में चल रहा है। सिक्स पे ऑस्ट्रेलिया आ जाएगा, सेवन पे अंटार्कटिका आ जाएगा, क्योंकि अंटार्कटिका में लोग नहीं रहते हैं। तो one two three four five six seven ये ऐसे बन गया। अब एक बार दोनों को बढ़िया समझ लेते हैं, फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे। पहले हम लोग देखते हैं area wise. Area wise Asia number one, number two पे अफ्रीका, नंबर थ्री पे नॉर्थ अमेरिका, नंबर फोर पे साउथ अमेरिका, नंबर फाइव पे अंटार्कटिका, नंबर सिक्स पे ऑस्ट्रेलिया, सॉरी नंबर सिक्स पे यूरोप, नंबर सेवन पे ऑस्ट्रेलिया। एरिया वाइज सबसे छोटा ऑस्ट्रेलिया है एरिया वाइज, सबसे बड़ा asia है एरिया वाइज, समझ गए। अब हम लोग पॉपुलेशन वाइज देखते हैं, तो नंबर वन पे asia है फिर से पॉपुलेशन में, नंबर टू पे अफ्रीका पॉपुलेशन में, नंबर थ्री पे यूरोप पॉपुलेशन में, वहाँ पे सिक्स नंबर पे था, एरिया में सिक्स नंबर पे था, बस ऑस्ट्रेलिया से ऊपर था, लेकिन अभी देखिए थर्ड नंबर पे आ गया। यूरोपियन सबसे ज़्यादा है, मैंने आपको बताया था एशियन और अफ्रीकन के बाद यूरोपियन सबसे ज़्यादा है। तो नंबर थ्री पे यूरोप, नंबर फोर पे नॉर्थ अमेरिका, नंबर फाइव पे साउथ अमेरिका, वही वही सीक्वेंस में चला वो फिर से। फोर फाइव हो गए, सिक्स में ऑस्ट्रेलिया आ गया, सेवन में अंटार्कटिका आ गया। तो पॉपुलेशन वाइज भी समझ लिए हम लोग, एरिया वाइज भी समझ लिए हम लोग। कोई डाउट, कोई, कोई डाउट इसमें, अगर कोई डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में ड्रॉप जरूर करें, ठीक है। तो one two three four five six seven हम लोग देख लिए, सातों continents को हम लोग बढ़िया से एनालाइज कर लिए कि कौन बड़े हैं कौन छोटे हैं, कहाँ कहाँ पॉपुलेशन ज़्यादा है कहाँ पॉपुलेशन कम है। बढ़ते कदम में भी देख लिए हैं, घटते कदम में भी देख लिए। क्योंकि ये देखना जरूरी इसलिए है क्योंकि क्वेश्चन ऐसा नहीं पूछता है कि दुनिया का सबसे बड़ा continents कौन सा है बताइए, ये तो सिंपल हो गया है। ये पूछता है असेंडिंग ऑर्डर में continents को लगाइए या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में पॉपुलेशन वाइज continents को लगाइए, तो फिर आपका हालत ख़राब हो जाएगा। तो अगर आप इस सीक्वेंस को समझ के पा रहे हैं कि one two three four five six seven ये एरिया वाइज हो गया, one two three four five six seven ये पॉपुलेशन वाइज हो गया। अगर इस चीज़ को आप समझ पा रहे हैं, दो तीन बार वीडियो को देखिएगा, पक्का आपको मेरे जैसा ही, मतलब ऐसे ही कंटेस्ट आंख बंद करके आप बता पाओगे आराम से, डोंट वरी। तो ये आपने देख लिया पूरा का पूरा। अब हम ये देखेंगे, जब हम लोग ये समझ गए तो अब ये देखेंगे एक एक continents को पकड़ के इंडिविजुअली हम लोग उसका विशेषता को और उससे क्या एग्जाम में ओरिएंटेड क्वेश्चन बन सकते हैं उसको अब हम लोग समझेंगे, समझें। तो उसको समझने के लिए एक एक continents को लेके हम लोग उसका थोड़ा सा एनालाइज करेंगे, उसका डीएनए, उसका पोस्टमार्टम करेंगे, मतलब समझिए तो। चलिए तो अब हम देखते हैं, हमारे आगे बढ़ते हैं हम लोग।
तो अब इस चार्ट के माध्यम से हम लोग बढ़िया से सारे continents को एनालाइज करके समझेंगे। और जैसे मैंने अभी को सीक्वेंस वाइज पढ़ाया था कि पहले asia, फिर अफ्रीका, फिर नॉर्थ अमेरिका, वैसे ही यहाँ भी आपको चार्ट के माध्यम से कुछ कुछ पॉइंट्स हैं जो एग्जाम ओरिएंटेड होंगे और आपको जो जानना ज़रूरी है वो आपको मैं बढ़िया से डिस्कस करके समझा रहा हूँ, ठीक है। तो पहले आता है दुनिया का नंबर वन continents asia, जो सबसे बड़ा है continents है वो asia है। asia में 48 कंट्रीज़ है, ठीक है। लार्जेस्ट continents है पूरी दुनिया का, 48 कंट्रीज़ है यहाँ पे। 30% लैंड ऑक्यूपाइड करता है पूरी दुनिया का अकेले asia, और 60% पॉपुलेशन अकेले asia में बसता है पूरे दुनिया का। 60% पॉपुलेशन, समझ पा रहे हैं, asia में बसता है। दुनिया का सबसे हाईएस्ट पीक जो है माउंट एवरेस्ट, वो भी asia में पड़ता है, ठीक है। दुनिया का जो सबसे हाईएस्ट पीक है माउंट एवरेस्ट, वो कहाँ पड़ता है? asia में पड़ता है। इंडिया नेपाल के बॉर्डर पे है, आपको पता हो, तो वो भी asia में पड़ता है। asia की ये भी खासियत है। और, और asia से, अम, the Great Wall of China, the इकलौता ऐसा मैन मेड स्ट्रक्चर है the Great Wall of China जो asia में पड़ता है, जो कि स्पेस से हम लोग देख सकते हैं। समझ पा रहे हैं आप? एकलौता ऐसा मैन मेड स्ट्रक्चर पूरे दुनिया में the Great Wall of China है जो हम लोग स्पेस से देख सकते हैं। समझ पा रहे हैं? अभी बोला जा रहा है कि इंडिया का जो, जो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है सरदार वल्लभ भाई पटेल का गुजरात में, वो भी हम लोग देख सकते हैं, लेकिन उसका कुछ वैसा, वैसा कुछ ऑथेंटिकेशन उसका नहीं आया है, वैसा कोई पिक्चर नहीं आया है, लेकिन ऐसा बोला जाता है। लेकिन फिलहाल तक भी the Great Wall of China एकलौता ऐसा स्ट्रक्चर है, मैनमेड, मैनमेड स्ट्रक्चर है। ऐसे तो बहुत कुछ दिखता है, लेकिन मैनमेड स्ट्रक्चर दुनिया में एकलौता यही है जो हम लोग स्पेस से देख सकते हैं, ठीक है। asia में सबसे पहले सिविलाइजेशन आई, दुनिया में सबसे पहले सिविलाइजेशन यानी कि सभ्यता दुनिया में सबसे पहले asia में ही आया है। उससे पहले सभ्यता नहीं था। अफ्रीका में लोग आ गए थे लेकिन सभ्य नहीं थे, वो लोग कुछ भी हाथी घोड़ा मार के खा लेते थे, वैसा वाला सीन था। लेकिन सभ्य मतलब कि थोड़ा सा हाइजीन, थोड़ा सा सभ्यता आई asia में सबसे पहले। जैसे कि आप जानते हैं Indus Valley civilization, Chinese civilization, ये सब asia में आई। दुनिया में सबसे पहले धर्म, लगभग लगभग सारे धर्म asia से ही निकले हैं, लगभग लगभग, जैसे कि Hinduism, Christian, Hinduism, Buddhism, Sikhism, Jainism, जितना भी लगभग लगभग आएगा सबको asia से ही मिलेगा। तो asia से ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। अब अफ्रीका में आते हैं। अफ्रीका का 55, अफ्रीका में 55 कंट्रीज़ हैं। दुनिया का सेकेंड लार्जेस्ट कंट्री कोई है, continents कोई है, वो है अफ्रीका है। 16% पॉपुलेशन अफ्रीका में रहता है। दुनिया में दुनिया का 16%, दुनिया का 60% पॉपुलेशन था वहाँ asia में, हमारे यहाँ। asia यानी हमारा इंडिया asia में है तो हम लोग हमारे यहाँ बोल सकते हैं। तो अफ्रीका दुनिया का सेकेंड लार्जेस्ट continents है। 16% पॉपुलेशन आपका अफ्रीका में रहता है। अफ्रीका को dark continent, black continent, blind continent, ये सब बोला जाता है अफ्रीका को। ये एक इकलौता ऐसा continents है जहाँ से Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn और इक्वेटर तीनों पार होता है। दुनिया का इकलौता ऐसा continents है अफ्रीका जहाँ से तीनों पार होता है, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn और ट्रॉपिक ऑफ और इक्वेटर तीनों। ये अफ्रीका में दुनिया का सबसे लंबा नदी नील नदी बहती है। दुनिया का सबसे लंबा नदी, लंबा नदी, बड़ा नहीं, बड़ा फिर हम लोग आ जाएंगे साउथ अमेरिका में, वो पढ़ेंगे हम लोग। दुनिया का सबसे लंबा नदी जो है वो नील नदी है, वो अफ्रीका में पाया जाता है, ठीक है। लगभग लगभग हमने सब कुछ देख लिया यहाँ से। अच्छा हाँ, अफ्रीका में सबसे ज़्यादा चॉकलेट पाया जाता है। दुनिया में, दुनिया का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर चॉकलेट का अफ्रीका है। फिफ्टी परसेंट दुनिया का गोल्ड अफ्रीका देता है, नाइन्टी परसेंट दुनिया को डायमंड अफ्रीका देता है। मतलब दुनिया में जितना डायमंड है नाइन्टी परसेंट उत्पादन यहीं से होता है। दुनिया में जितना गोल्ड है फिफ्टी परसेंट उत्पादन यहीं से होता है। फिर भी अफ्रीका बहुत पीछे है बेचारा, ठीक है। तो अफ्रीका से ये सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थी। अब आते हैं नॉर्थ अमेरिका में। नॉर्थ अमेरिका दुनिया का ऑलमोस्ट सबसे रिचेस्ट और लगभग लगभग सबसे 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 डेवलप्ड कंट्री continents है लगभग लगभग, ठीक है। नॉर्थ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका में दुनिया का सबसे इकोनो-, इकोनॉमिकली पावरफुल कंट्री दुनिया में है यूएसए, वो नॉर्थ अमेरिका में पड़ता है, जहाँ के कैप-, जहाँ के प्रेसिडेंट जो बाइडन अभी बने हैं, उसके पहले डोनाल्ड ट्रंप थे। यूएसए वो नॉर्थ अमेरिका में पड़ता है, ठीक है। अम, नॉर्थ अमेरिका में ये है लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है, जिसको सुपीरियर लेक बोलते हैं, सुपीरियर झील, सुपीरियर, वो झील सुपीरियर जो है नॉर्थ अमेरिका में पड़ता है। नॉर्थ अमेरिका में ट्वेंटी थ्री कंट्री हैं, याद रखिएगा, और ट्वेंटी थ्री कंट्री के अपना अपना समंदर है, मतलब कि अकेला अकेला अपना अपना कंट्रीज़ का अपना अपना समंदर। सोचिए कितना मज़ेदार, सब, सब जाके बीच पे नाचते होंगे, खूब मज़ा लेते होंगे। और नॉर्थ अमेरिका में सेवन से लेके एट परसेंट दुनिया के लोग बसते हैं। यहाँ था साठ परसेंट, यहाँ था सोलह परसेंट, यहाँ सात से आठ परसेंट, समझ रहे हैं, सात से आठ परसेंट लोग नॉर्थ अमेरिका में बसते हैं, ठीक है। नॉर्थ अमेरिका के बाद आते हैं हम लोग साउथ अमेरिका में। साउथ अमेरिका लार्जेस्ट चौथे नंबर पे आता है साउथ अमेरिका। साउथ अमेरिका में क्या खासियत क्या है, यहाँ पे, यहाँ पे जानिए बारह कंट्री आता है साउथ अमेरिका में। हाईएस्ट वाटरफॉल जो है वो साउथ अमेरिका में पड़ता है, एंजल फॉल। दुनिया का हाईएस्ट वाटरफॉल जो है वो साउथ अमेरिका में पड़ता है, साउथ अमेरिका में पड़ता है, उसका नाम है एंजल फॉल। दुनिया का, पर दुनिया को, पूरे दुनिया का ऑक्सीजन चेंबर साउथ अमेरिका को बोलते हैं, क्योंकि साउथ, साउथ अमेरिका में एक जगह है ब्राज़ील, और ब्राज़ील में एक जंगल पड़ता है अमेजॉन। अमेजॉन पूरे दुनिया का बीस परसेंट ऑक्सीजन देता है। पूरे दुनिया को, पूरे दुनिया को ऑक्सीजन कौन बांटता है, बीस परसेंट ऑक्सीजन कौन बांटता है, अकेले वो ब्राज़ील का जगह अमेजॉन जंगल। अमेजॉन जंगल में अलग अलग तरह के स्पीशीज़ पाए जाते हैं, सांपों के, चिड़िया प्रजाति, इंसेक्ट्स के, इसलिए इसको, अ, स्नेक continents भी कहा जाता है, स्पीशीज़ continents भी कहा जाता है। यहाँ एक, यहाँ एक चींटी पाई जाती है जिसको, जिसका नाम है बुलेट एंट। बुलेट एंट अगर काट ले आपको तो बुलेट जैसा दर्द हो, मतलब गोली लगाओ ना वैसा दर्द होगा, ऐसा दर्द होता है। वो साउथ अमेरिका में, में ही पाई जाती है बुलेट एंट, ठीक है। बीस परसेंट ऑक्सीजन पूरी दुनिया को साउथ अमेरिका बांटता है, आपको मैंने बता दिया। हाईएस्ट लेक यहाँ का टिटिका लेक है, ठीक है, highest lake Titicaca lake South America का। सब कुछ लगभग हमने देख लिया साउथ अमेरिका से। अब हम लोग अंटार्कटिका देखते हैं। अंटार्कटिका में कोई कंट्री नहीं है, ये मैनलेस, ये मैनलेस continents यहाँ कंट्री नहीं है। यहाँ पे लगभग पाँच सौ हज़ार लोग रहते हैं, वो भी यहाँ के नहीं है, वो भी इन सारे continents से जाके यहाँ पे अपना अपना रिसर्च कर रहे हैं अंटार्कटिका में, ठीक है। अंटार्कटिका को वाइट continents भी कहते हैं, अंटार्कटिका को मूविंग continents भी कहते हैं। ये मूव करते रहता है क्योंकि ये पानी का है ना, ये तो बर्फ़ का है, तो पिघलता है तो हिलते डुलते रहता है। ये मूविंग continents भी बोलते हैं, मैनलेस continents बोलते हैं।
क्योंकि यहाँ क्योंकि यहाँ इंसान नहीं रहते हैं। अंटार्कटिका एक ऐसा जगह है, एक ऐसा continents जहाँ कभी भूकंप नहीं आ सकता है। अंटार्कटिका के बारे में यही सब चीज़ है। आ, हाँ, साइंस को कंट्रीब्यूट है ये अंटार्कटिका, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ लेबोरेटरी है, लैब है, साइंटिस्ट चचा लोग यहाँ जाके अपना अपना रिसर्च कर रहे हैं, दिमाग खपा रहे हैं, समझ रहे हो ना, बर्फ़ में जाके वहाँ। तो यही सीन है यहाँ का। यहाँ पे हज़ार पाँच सौ पॉपुलेशन है, इससे ज़्यादा नहीं है, ठीक है। अंटार्कटिका हो गया। अब आप देख रहे हैं यूरोप। यूरोप के बारे में समझिए। यूरोप में पचास कंट्री आता है और लगभग लगभग पचासों का पचासों कंट्री सबका सब अपने आप में शाहरुख खान, <laughs> मतलब कि सबका सब अपने आप में दबंग। कैसे कैसे, मतलब अंटार यूरोप में ब्रिटेन हो गया, फ्रांस हो गया, इटली हो गया, जर्मनी हो गया, सबका सब बड़ा कंट्री, जितना भी जितना भी डेवलप्ड कंट्री है लगभग लगभग सारे, मैं पचास कंट्री लगभग लगभग पचासों डेवलप है। यहाँ नॉर्थ अमेरिका में क्या सीन था, नॉर्थ नॉर्थ अमेरिका का सीन क्या था कि वहाँ पे यूएसए है बहुत बड़ा है, कनाडा है वो भी, तो दो चार दस कंट्री, तेईस कंट्री है यहाँ पे। तेईस कंट्री में कितना डेवलप करेगा, कितना डेवलप कर जाएगा वो। यहाँ पचासों कंट्री है, पचासों का पचासों वही है, एकदम सबका सब डेंजर ही है, सबका सब डेवलप्ड है। यूरोप बहुत डेवलप्ड है, लगभग लगभग दुनिया का सबसे ज़्यादा हैप्पी यूरो continents यूरोप है। यूरोप का, अच्छा देखिए, जब मैंने asia का बताया था आपको तो asia और यूरोप आपको सटा के दिखाया था। अभी मैप जो आपको मैंने थोड़ी देर पहले दिखाया, जिसमें आपको मैंने याद करवाया था ये सब, तो उसमें asia और आपको यूरोप सटा हुआ दिखा होगा। तो asia और यूरोप को छांटने का, ये asia और यूरोप को अलग अलग बांटने का काम जो करता है जगह, वो एक पहाड़ है, उसे यूराल माउंटेन कहते हैं। U R A L, Ural mountain. देखिए यूरल माउंटेन मैंने कहीं, ये देखिए यूरल माउंटेन, यूरल माउंटेन मैंने मेंशन किया है, तो यूरल माउंटेन उसे कहते हैं। यूरल माउंटेन जो है वो इधर यूरल माउंटेन से इधर यूरोप पड़ता है, यूरल माउंटेन इधर asia पड़ता है। रसिया का, रसिया जो देश है, दुनिया का सबसे बड़ा कंट्री कौन सा है? रसिया है। तो दुनिया का सबसे बड़ा कंट्री जो कौन सा है वो रसिया है। तो रसिया को, रसिया का पार्ट को इधर यूरोप में बांटता है और रसिया का पार्ट को इधर asia में बांटता है, वो भी यूरल माउंटेन है। यूरल माउंटेन से इधर जाएगा तो रसिया का जो पार्ट है वो यूरोप में हो जाएगा, यूरल माउंटेन से इधर आइएगा तो रसिया का जो पार्ट है वो asia में आ जाएगा। यूरल माउंटेन वहाँ बांटता है। ये समझ गए आप यूरोप से। और यूरोप से, यूरोप से एक और चीज़ है कि दुनिया का सबसे छोटा कंट्री, दुनिया का सबसे बड़ा कंट्री तो रसिया था, दुनिया का सबसे छोटा कंट्री भी यूरोप में पड़ता है, उसको, उसका नाम है वर्टिकन सिटी। पता है कितना छोटा है? मतलब मेरा स्टूडेंट जो बिहार का है, पटना का जो मेरे स्टूडेंट लोग हैं, अगर मैं उन लोगों को बोल दूं कि इस कंट्री का चक्कर मारना है तो वो, वो दस बीस चक्कर ऐसे ही मार दें। समझ पा रहे हैं आप, इतना छोटा कंट्री है। पाँच सौ मीटर पर स्क्वायर, मतलब कि फाइव हंड्रेड मीटर ऐसे, फाइव हंड्रेड मीटर ऐसे, फाइव हंड्रेड मीटर ऐसे, फाइव हंड्रेड मीटर ऐसे, पाँच पाँच सौ मीटर ऐसे ऐसे करके, बस इतना बड़ा ही कंट्री है, ख़त्म कंट्री। मतलब कि वो लोग जो, मतलब ऑलमोस्ट मेरे सारे स्टूडेंट सबके सब धावक है, सबके सब धावक हैं, दस दस राउंड मारेंगे उस वर्टिकन सिटी के। इतना छोटा कंट्री है ये, ये यूरोप में पड़ता है वर्टिकन सिटी, ठीक है। देखिए आपको एक चीज़ और बताता हूँ मैं, पूरे दुनिया में वन नाइन्टी थ्री कंट्री है। कितना है? वन नाइन्टी थ्री कंट्री और टू ऑब्जर्वर कंट्री। यूएन ने वन नाइन्टी थ्री कंट्री को ही बोला है। गूगल, विकीपीडिया और अपने अपने हम मैं भी कंट्री हूँ, मैं भी कंट्री हूँ कर लेते हैं, वैसा कोई सीन नहीं है। दुनिया जब तक यूएन नहीं मानेगी, जब तक सारे देश नहीं मानेंगे, तब तक वो कंट्री नहीं बन सकते। कंट्री का डिफिनेशन यही होता है कि पूरा का पूरा दुनिया उसे कंट्री माने तभी वो कंट्री बनेगा। ऐसे मैं अकेले अपने घर को बना लूँ कि हाँ ये मैं कंट्री हो गया तो नहीं मान सकता। यूएन रिकॉग्नाइज करेगी, पूरी दुनिया, पूरा दुनिया रिकॉग्नाइज करेगा तब उसे कंट्री माना जाता है। तो पूरी दुनिया में 193 कंट्री है, 2 ऑब्जर्वर कंट्री है। ऑब्जर्वर कंट्री में पहला ये हो गया वेटिकन सिटी, दूसरा हो गया फिलिस्तीन, जो आपने अभी न्यूज़ में देखा होगा कि फिलिस्तीन और इसराइल का मार चल रहा है, तो वो वाला फिलिस्तीन और ये वाला वेटिकन सिटी, ये दोनों जो है ऑब्जर्वर कंट्री हैं। अब बाद बाकी 193 जो है वो कंट्री हैं। ऑब्जर्वर कंट्री और कंट्री में अंतर नहीं है, ये भी मतलब ये भी कंट्री ही हैं। ऑब्जर्वर इस, इसलिए इन्हें कहा जाता है क्योंकि ऑब्जर्वर कंट्री का मतलब होता है कि ये पार्टिसिपेट नहीं करते हैं वहाँ के किसी जनरल मीटिंग में, वहाँ के किसी डिसीजन मेकिंग मीटिंग में, किसी में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं बस ये। लेकिन वहाँ के मेंबर हैं, वेटिकन सिटी हो या फिर फिलिस्तीन हो, यहाँ के मेंबर हैं। यानी कि 193 प्लस 2, 195 कंट्री है पूरी दुनिया में। बाद बाकी दो, दो सौ चार, दो सौ नाइन्टी फाइव जो भी दिखा रहा है आपको गूगल पे, वो आप भूल जाइए, वैसा कुछ नहीं है, ठीक है। यूरोप के बारे में आपने समझ लिया, ऑस्ट्रेलिया के बारे में 2 मिनट समझ लेते हैं। ऑस्ट्रेलिया से एक वर्ड आपको दिखेगा, ऑस्ट्रेलिया दुनिया का सबसे छोटा continents है, पहले ये जान जाइए। ऑस्ट्रेलिया लैंड ऑफ कंगारू कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया में भेड़ा भरे होते हैं <laughs> मतलब मजाक नहीं कर रहा मैं, ऑस्ट्रेलिया में भेड़ा है। दुनिया में सबसे ज़्यादा वुल ऑस्ट्रेलिया प्रोड्यूस करता है, यानी यहाँ बहुत सारे भेड़ा है। मतलब यहाँ पर जितना इंसान पैदा नहीं होता ना, उससे 14% ज़्यादा यहाँ पे भेड़े पैदा होते हैं, इसलिए यहाँ पे वुल का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा है। दुनिया का सबसे ज़्यादा वुल ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया में वुल, डब्ल्यू ओ ओ एल, वो वाला वुल दुनिया को सबसे ज़्यादा ऑस्ट्रेलिया देता है, ठीक है। यहाँ एक वर्ड आता है ओशिनिया, मैं उसको जब, जब सबको सा, सारे continents के अलग अलग लेक्चर लाऊंगा तो आपको मैं ये ओशिनिया वाला कंसेप्ट और पूरा ऑस्ट्रेलेशिया वाला, पॉलिनेशिया वाला, मेलानेशिया वाला ये समझाऊंगा। अभी सिर्फ इतना जान जाइए कि ऑस्ट्रेलिया एक continents है। ऑस्ट्रेलिया में तीन, ऑस्ट्रेलिया में, ऑस्ट्रेलिया चार पार्ट में है, मेलानेशिया, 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 पॉलिनेशिया, मेलानेशिया और ऑस्ट्रेलेशिया, समझें। और इसको ऑस्ट्रेलिया बोला जाता है। ऑस्ट्रेलिया का कैपिटल कैनबेरा है, ये आप समझ लीजिए। इसको लैंड ऑफ कंगारू भी बोलते हैं, ये भी समझ लीजिए। और यही ऑस्ट्रेलिया के बारे में। तो लगभग लगभग हमने रैपिडली सब कुछ देख लिया, Asia, Asia, Africa, North America, South America. और एक बार बढ़िया से याद करके समझ लेते हैं। देखिए सबसे बड़ा asia, उसके बाद अफ्रीका, उसके बाद नॉर्थ अमेरिका, फिर साउथ अमेरिका, फिर अंटार्कटिका, फिर यूरोप, फिर ऑस्ट्रेलिया। ये हो गया आपका एरिया वाइज। और फिर से पॉपुलेशन वाइज देखते हैं तो Asia, Africa, Europe, North America, South America, Australia, Antarctica, ये हो गया आपका पॉपुलेशन वाइज। और ये सब हो गया आपके इसमें बुलेट पॉइंट्स जो आपको मैंने बता दिया है। और आपको बढ़िया से सब कुछ समझ में आ गया होगा, कंठस्थ दिमाग में बैठ गया होगा। एक बार आप दो तीन बार वीडियो को ऊपर नीचे आगे पीछे करके देख लीजिए, आपके दिमाग में बढ़िया से कंठस्थ सब कुछ समझ में आ जाएगा, ठीक है। अब हम लोग ये पूरा का पूरा continents को समझ लिए, अब थोड़ा सा हम लोग समझेंगे oceans के बारे में और ओशिन को पढ़ेंगे, मैप के माध्यम से पढ़ेंगे। तो फिर से हम लोग मैप में जाएंगे और ओशिन को बढ़िया से याद कर लेंगे। ओशिन जो होते हैं पांच, वो पांचों ओशिन हम लोग बढ़िया से देख लेंगे, याद कर लेंगे, ठीक है। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं ओशिन की तरफ।
हम लोग ग्लोब के इस world map के माध्यम से बढ़िया से समझेंगे ओशन के बारे में। अभी तक हम लोगों ने अभी तक हम लोगों ने पूरा का पूरा continents के बारे में समझ लिया है, अब थोड़ा oceans के बारे में समझेंगे। तो पूरे के पूरे ग्लोब पे पांच oceans हैं, यानी कि पांच महासागर हैं। अब वो पांचों महासागर को हम लोग याद कैसे करेंगे, पांचों महासागर के बारे में हम लोग कुछ कुछ जानेंगे और उन्हें सीक्वेंस वाइज याद कैसे करेंगे। सबसे बड़ा कौन सा है, फिर कौन सा है, जैसे हमने continents को याद किया है कि सबसे बड़ा कौन सा था, फिर कौन सा था, फिर कौन सा, ऐसे करके। तो महासागर को याद करने का सबसे बड़ा, सबसे मस्त एक लॉजिक है जो मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ। देखिए, आप इस लॉजिक को याद कर लो, पैसा, P A I S A, पैसा। बस आपने इस पैसा को याद कर लिया, आपका ऑलमोस्ट ये सारा काम हो गया। मतलब महासागर आप सीक्वेंस वाइज याद कर लिए, ठीक है। आप बस रिपीट करते रहो, पैसा पैसा पैसा, और आपका काम हो गया। देखिए कैसे, P for Pacific Ocean, A for Atlantic Ocean, I for Indian Ocean, S for Southern Ocean, A for Arctic Ocean. अब आप बोलोगे ऐसे मैंने आपको रटा दिया है, देखिए कैसे रटना है। पी फॉर पैसिफिक ओशन, ये देखिए ये है पैसिफिक ओशन। ये पूरा पूरा ब्लू ब्लू डॉट मारा ना मैंने, ये पूरा पानी बनाया है मैंने, ये पूरा का पूरा world map बनाने में बहुत मेहनत लगा है आपके लिए, मैंने इतना मेहनत किया, देख लीजिए। तो फिर पी फॉर क्या है, ये पैसिफिक ओशन। ये पूरा पूरा आपको पैसिफिक ओशन दिख रहा है। ये पैसिफिक ओशन इतना ही नहीं है, ये पूरा यहाँ से लेके ये यहाँ तक भी है। आप बोलोगे यहाँ भी है, यहाँ भी है, ये कैसे? ये मैं आपको जो बोर्ड पे पढ़ा रहा है, ये मैं फ्लैट पढ़ा रहा आपको, ठीक है। ये लेकिन ग्लोब जो होता है वो फ्लैट नहीं होता, ग्लोब पूरा का पूरा राउंड होता है, ऐसे गोल सा होता है। तो ऐसे करके यहाँ से पैसिफिक ओशन स्टार्ट होके इधर से पूरा इसके पीछे से होके फिर इधर से होके ऐसे आता है, ठीक है। ये पूरा का पूरा पीछे से इसका ऐसे है, ये पूरा मतलब ये पूरा जितना ज़मीन आपको दिख रहा है ना यहाँ पे, ये आ, क्या asia, अफ्रीका, नॉर्थ अमेरिका, ये सब का जितना ज़मीन है, सब ज़मीन को एक कर देंगे ना, फिर भी पैसिफिक ओशन में पूरा समा जाएगा, इतना बड़ा है पैसिफिक ओशन हमारा, ठीक है। तो दुनिया का सबसे बड़ा oceans कौन सा हुआ? पैसिफिक ओशन हुआ, ठीक है। पैसिफिक ओशन के बाद सेकेंड नंबर पे आता है, पी फॉर पैसिफिक था, ए फॉर अटलांटिक ओशन। ये देखिए, ये एस शेप में दिख रहा है यहाँ पे, बीच में कुछ एस शेप में यहाँ पे, ये है अटलांटिक ओशन। तो पैसिफिक हो गया, अटलांटिक हो गया, पी ए। अब आता है I, I for Indian Ocean. ये देखिए इंडिया के नीचे वाली जो पानी है ये इंडियन ओशन है। एकमात्र oceans जो किसी कंट्री के नाम पे पड़ा है वो है हमारा प्यारा भारत के नाम पे इंडियन ओशन, ठीक है। तो पी ए आई, देख रहे हैं, पैसा का स्पेलिंग आपको याद रखना है, बस पैसा करना है, सारा काम हो गया। P A I, Pacific, Atlantic, Indian, Indian Ocean यहाँ दिख रहा है पानी आपको, ये तो पैसिफिक, ये इंडियन के बाद तो इधर भी पैसिफिक हो गया, तो यहाँ इंडियन आपको दिख गया, ठीक है। पी ए आई हो गया। अब एस बचा है, S for Southern Ocean. Southern Ocean मतलब नीचे यहाँ अंटार्कटिका के पास साउदर्न oceans. यहाँ जो पानी अंटार्कटिका के इर्द गिर्द जो पानी घूम रही है, ये अंटार्कटिका के, ये अंटार्कटिका oceans या साउदर्न oceans बोलते हैं इसे, ठीक है। तो पी ए I S हो गया, A, A for Arctic, Arctic ऊपर में जो थोड़ा बड़ा पानी आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये आर्टिक oceans हो गया, ठीक है। P A I S A पैसा, पांचों हो गया, P A I S A पैसा, पांचों हो गया, ठीक है। पांचों सागर आपने याद कर लिया, सीक्वेंस वाइज याद कर लिया कि सबसे बड़ा कौन, फिर कौन, फिर कौन, ऐसे ही है। देखिए सबसे बड़ा है प्रशांत महासागर, पैसिफिक ओशन। पैसिफिक ओशन को हिंदी में प्रशांत महासागर कहते हैं, ठीक है। तो P for Pacific Ocean, A for Atlantic Ocean, I for Indian Ocean, S for Southern Ocean, A for Arctic Ocean, P A I S A. अब आपको याद हो गया P A I S A, ऐसे याद करना है बस आपको, P A I S A ऐसे याद रखना है, ठीक है, कोई बड़ी चीज़ नहीं है। P A I S A हो गया पैसा, पूरा का पूरा महासागर आपको सीक्वेंस वाइज याद हो गया, ठीक है। अब इसमें कुछ ज़्यादा आपको याद रखना नहीं है, क्योंकि आपको तो इसमें बस याद रखना है कि कौन बड़ा है कौन छोटा है, ये तो याद नहीं रखना ना कि किस, किस ओशन में सबसे ज़्यादा मछली है, किस में ज़्यादा डॉल्फिन है, ये सब कोई आपको याद नहीं रखना है, ठीक है। बस ये याद रखना है कि कौन से बड़ी है और उसके बाद कौन सी है, फिर उसके बाद कौन सी है। तो P A I S A पैसा से आप याद रख सकते हैं, पैसिफिक, एटलांटिक, इंडियन, साउदर्न और आर्टिक। दैट्स इट, कंप्लीट आपका ओशन का मामला आपका रफा दफा हुआ। continents आपने समझ लिया, ओशन आपने समझ लिया, कौन बड़े हैं कौन छोटे हैं, सब कुछ आपको कंठस्थली समझा दिया गया है। अगर आपको फिर भी कहीं कोई डाउट लगता है तो कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट ड्रॉप करें कि आपको कहाँ पे कुछ समझ में नहीं आया, मैं आपको बढ़िया से समझाने का कोशिश करूँगा, ठीक है। तो इसी के साथ फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू।